यह सारा सामान क्यों बिख्रा हुआ है तो मैं नोबिता के बच्पन की फोटोस दूने की कोशिश कर रहा था पर तुम्हें वो फोटोस चाहिए क्यों बस ऐसे ही मुझे यकीन है सब बोलेंगे कि मैं बहुत क्यूट था तुमने कहा था तुम मेरा इंतजार करोगे मेरा इंतजार क्यों नहीं किया तुम फिर देर से आए हो नोबिता हमने लगा था कि तुम भाग गए और तुम अपनी फोटोस दिखाना नहीं चाहते नोबिता ये देखो नोबिता ये उस दिन की फोटो है जो मैं पैदा ही हुई तो पिए थी बद शुजुका बच्पन में तुम सच में बहुत प्यारी थी और ये है मेरी फोटो दोस्तों पेश है सुन्यों की बहुत इस्टोरी शाम के पांच बचकर पांच मिनट सुन्यों इस दुनिया में आ गया सबसे पहले मैंने इसे अपने हाथ में लिया और मेरी आखों में आशो आ गये मेरा प्यारा बेबे मेरी प्यारी ममा ये है मेरी वाली चौक ना मत बच्पन में में बहुत क्यूट था ये देखो मैं तो वाकई चौक गया जियान ये एक मोटा सा बंदर लग रहा है दोस्तों मेरी बारी है टारा मैं बहुत क्यूट हूँ है न क्या कह रहे हो मुझे तुम बिल्कुल क्यूट नहीं लग रहे क्या तुम्हें ऐसा लगता है ये क्या है इससे पहले की फोटो कहा है नोबिता ये तुम्हारे शुरुआत की फोटो तो नहीं है लाँ मुझे दो अरे इस आल्बम में तो तुम्हारे पैदा होने से नहीं बात की फोटोस है नोबिता पहले की फोटोस कहा है इसका मतलब तुम्हारी शुरुवात की फोटोस तो है ही नहीं शायद तुम्हारे मॉम डाड ने तुम्हारे पैदा होने के बाद फोटोस कहींची ही नहीं तुम कहना क्या चाहते हो? अरे नोबिता जब तुम पैदा हुए थे सुन्दर नहीं थे तुम्हारों मुह बहुत लंबा था तुम्हें देखकर लोग कहते थे कितना आजीब सा बच्चा है हाँ सही कहाँ तुम दोनों बहुत गलत कह रहे हो देखो ऐसा नहीं है जरूर इसकी कोई वज़य होगी अच्छा तो वो वज़य क्या थी मुझको लगता है कि इसके मौम डाईजे से प्यार नहीं करते थे तुम कभी बोलने से पहले सोचते हो मैं अपने पैदा होने के फॉरण बात की फोटो ढूट कर रहूंगा क्या हुआ इसे पता नहीं यह लोग तो कुछ भी बोलते रहते हैं लेकिन मेरे पैदा होने के बात की फोटोस आखे जा कहा सकती है क्या मौम डाइड नूबिता से प्यार करते हैं तुम आ गए नूबिता तुम आज भी बिना अपना होमवग के बाहर गए थे हैं ना और पूरा कमरा भी बिख्रा पड़ा है तुम्हारा बात दर असल यह मौम की मैं अपने बच्पन की कुछ फोटोस ढून रहा था आपने देखी है मैंने तुम्हारी कोई फोटो वोटो नहीं देखी समझे तुम और कल स्कूल है ना तुमने होमवग भी पूरा नहीं किया आखिर तुम चाहते क्या हो की टीचर मुझे फोन करें जाओ अर अभी वह पूरा करो मैं वो बात में कर दूंगा तुम हमेशा अपना होमवग तालते रहते हो क्यो करते हो ऐसा बोलो क्य अब मैं अपनी फोटो जून कर सबको बताऊंगा मुझे पता था तुम अपना होमवक करने नहीं जाओगे तुम चाहते क्या हो तुम्हारे टीचर मुझे फोन करके शिकायत करे तुम्हारी मॉम एकदम सही कह रही है तुम जो कहते हो तुम्हें वो करना चाहिए क्यों नहीं करते हो तुम्हारे टेस्ट में हमेशा जीरो आते हैं समझ नहीं आता एक ही बात में तुम्हें कितनी बार समझाओं तुम हमेशा ऐसी गलते क्यों करते हो मुझे तो ये समझ में नहीं आता कि मैं तुम्हें कैसे सुधार हूँ तुम्हें अपनी हरकते सुधार नी होगी, नोबिता, समझें? ये तुम क्या कर रहे हो, नोबिता? मैं जा रहा हूँ. क्या कहा? मुझे आखिरकार पता चल गया. ये घर जिसमें मैं रहता हूँ, मेरा असली घर नहीं है, डोरे मौट. ये तुम कैसी अचीट सी बाते कर रहे हो? ये ही सच है, मुझे अभी बता चला. अगर वो मुझे से प्यार करते, तो मुझे ऐसे नहीं डांटते, डोरे मौट. और मेरे पैदा होने पर बहुत जारी फोटोस भी खीचते. ये देखा, यहां मेरे पैदा होने के ठीक बात की फोटो ही नहीं है. सब एक महीने बात की है. इसमें बुरा मानने की क्या बात है? क्या कहा? अगर वो मुझे दिल से चाहते, तो मेरा नाम नोबिता कभी नहीं रखते. वो लोग कोई अच्छा नाम रखते हैं सबसे तो. हाँ, सही कहाँ. मुझे भी तुम्हारा नाम बहुत अजीब लगता है, नोबिता. लेकिन नोबिता नोबी बोलने में कितना असान है. और सुनने में भी कितना अच्छा लगता है. चाहे इसका जो भी मतलब हो. इसका मतलब वाके में कुछ भी नहीं है. कहीं उन्होंने मुझे कोई पुराला नाम दो नहीं दे दिया. प्योट का बच्चा नहीं, उन्हों दोरेमान! नहीं, मेरा कहने का वो मतलब नहीं था. बिल्कुल नहीं. नोबिता, तुम गलत समझ रही हो. अलविदा डूरेमान, बाइ. नहीं, रुक जाओ नोबिता, प्लीज. लेकिन में जाओं कहां पर. जियान की घर जाओ. हेई, नोबिता. सुनियों के घर चला जाता हूँ. तुम बिल्कुल क्यूट नहीं थे. या फिर शुजुका के घर. अरे, शुजुका. सॉरी, तुम्हें इंतजार करवाया. चलो, चलते हैं. अच्छा, मॉम. मेरे पैदा होने के बात की बाते बताएं ना, कि मैं क्या किया करती थी? बताए, वो बहुत ही सुन्दर दिन था, अच्छा, जब तुम पैदा हुई थी, और तुम बहुत शान्त थी, एक तम एक प्यारे बच्चे की तरह, और तुम रो रही थी, मैं तो चौंक गई थी, पर फिर तुम्हारी मीठी आवाद मुझे बहुत सुन्दर लगी, और तुम धीरे धीरे चुप हो गई, सब ने कहा तुम बहुत सुन्दर हो, आरे, पारे सोने लग गई, ये क्या, अब क्या करूँ, मैं चाता भी नहीं लाया, चानो चलती फर चलते हैं मॉम, ओके बेटा, पता है आज लंच में खाने को क्या है, स्पैगेटी और शाही पनीर, सबकी मॉम्स अपने बच्चों का बहुत खयाल रखती हैं, लेकिन मेरी मॉम, अरे, तुम कौन हो, और तुम कहां से आये हो, क्या तुम भी अपना घर छोड़कर आ गई हो, मैं तुलकुल अकेला हूँ, नुबिता, कहां हो तुम, अरे, नुबिता तो कहीं नहीं दिख रहा, लगता है ये बारिशा भी रुके ये नहीं, लो, पिता, मैं आ गया, डोरे मॉन, तुम यहाँ, देखो, अब नाटक करना बंद करो, और मेरे साथ घर चलो, मॉम ने डिनर में नूडल्स बनाए है, क्या, नहीं, मैं घर वापस बिल्कुल नहीं जाओंगा, डोरे मॉन, लेकिन क्यों, मैंने कहा ना, मैं घर वापस नहीं जाओंगा, वो मुझसे प्यार नहीं करते, इसलिए मैं घर वापस नहीं आओंगा, तुम्हें पता भी है, तुम क्या बोल रहे हो, सच तो ये है, कि तुम्हारे मॉम, तुमसे बहुत प्यार करती है, अगर ऐसी बात है, तो वो मुझे ढूनने के लिए, यहाँ पर क्यों नहीं आए, बोलो, हाँ, मैं जानना चाहता हूँ, मेरे जनम पर मेरे मॉम डाट कैसे थे नोरे मॉन, क्या तुम सच में ये जानना चाहते हो, लेकिन कैसे, तो हम टाइम मशीन से उस दिन में जाते हैं, जब तुम पैदा हुए थे, अरे हाँ, मैंने तो ये सोचा ही नहीं, चलो उस साल में चलते हैं, जब मैं पैदा हुआ था, और मैं पैदा हुआ था 7th August को, ये मेरा कमरा है, 10 साल पहले का, ये तो बहुत अजीब सा है, ये मेरा कमरा नहीं है, लेकिन ऐसा क्यों है, कई ऐसा तो नहीं कि तुम से पहले, यहाँ कोई और रहता था, तुम ने सही का, वो क्यों रहे हैं, भी गए तुम को अभी तर्ट पैदा भी नहीं हुए हो, क्या तुम साज कह रहे हो? मुझे लगता है ये डाड का स्टडी रूम होगा यहाँ कोई भी नहीं है जबकि आज के दिन में पैदा होने वाला था कहां है वो? अरे डाड, आपका स्वाकत है ये बताओ, तुम आखिर कौन लोग हो? ये मैं हूँ? नोबिता हूँ डाड, आप अपने बेटी को कैसे भूल सकते हो? समझ में नहीं आता ये कौन है मुझे अपने बच्चे के बारे में सोचना चाहिए नोबिता, तुम्हे ऐसा नहीं करना चाहिए था भूल गये तो माभी तक पैदा भी नहीं हुए हो आरे हाँ सही कहा तुम आखिर हो कहा? कहा हो तुम? मैं बहुत खुश हूँ ये डाड को क्या हुआ? आज मैं बहुत खुश हूँ मेरा बच्चा रोवाला है मैं तो बहुत डांस करूँगा क्या कहा? नर्स बोल रही हो? अभी नहीं हुआ? खबर बस आने ही वाली है क्या? मैं वहाँ आ जाऊँ? क्या? मुझे वहाँ जल्दी पहुचना चाहिए मैं बसाने वाला हूँ मुझे वहाँ जल्दी पहुचना चाहिए वो जल्दी पहुचना चाहिए रुकिये डाड समझ नहीं आ रहा डाइड कहां कायब हो गए नो बता जड़ा ये देखो क्या आप मुझे वो वाला दिखा सकते हैं लेकिन जब तो पैदा हुए थे तद की फोटोस तो डाइड ने क्यामरा खरीद रहे है मेरा बेटा आने वाला है मैं सच मुझ बहुत ही ज़्यादा खोश हूँ लेकिन प्लीज हॉस्पिटल में शांती बनाए रखिए मुझे माफ कर दीजेगा लेकिन बनाए रखिए मैं पापा बन गया मैं पापा बन गया यह तो बहुत ही खुशी की बात है मुबारिक हो आपको लड़का हुआ है ख़बर देने के लिए शुक्रिया मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ आप चाहिए तो उसे लेक सकती है मैं आता हूँ यह है मॉम का हॉस्पिटल रूम तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया तुमने मुझे यह बेहतरी इंतोफा दिया है शुक्रिया मुझे नहीं अपने बेटे को बोलिए कितना अच्छा बच्चा है कितना अच्छा है फोटो खिषता हूं अपने बच्चे की एक फोटो लेने तो बनता है ना वह रहा है किया सच में यह मैं हूँ कितना अजीव हूँ बिल्कुल बंदर जैसा तुम बंदर किसको कह रहे हो माप किजिएगा अरे कौन थे वो बच्चे वो बच्चे यहां पर घूम रहे थे मुझे उनके पेरेंट्स से बात करनी होगी कि उन्होंने मेरे बच्चे को ऐसा क्यों कहा हां डैट ऐसा सोचते है क्या इसमें इतना हैरान होने वाली कौन सी बात है अफसोस की बात है उस व अच्छा तो अब हम इसका नाम क्या रखेंगे यह तो बताईए मैंने तो पता नहीं कबसे इसका नाम सोच के रखा हुआ है इसका नाम होगा नूबिता नूबिता अच्छा नाम है ना यह अच्छा है मुझे एक अच्छा सा नाम चाहिए था मैं भी उन्हें बता कराता कि वो मेरा कोई धंग का नाम रखें अंदर मन जाना बनना वो तुमें डाटेंगे इस नाम का मतलब क्या है? तुम बताओ ये ढूनना होगा देखो, तुम यहां से देख सकती हो, है न? वो बड़ा सा पेड उस नदी के सामने वो सब तु ठीक है, पर इस नाम का मतलब क्या है? एक बार बताता हूँ जिस दिन तुमने सबसे पहले बताया था कि हमारा बच्चा होने वाला है उस दिन एक बार मैं वहां पर गया था और तब मैंने पहली बार उस पेड पर धियान दिया था बहुत ठंड थी उस वक्त उस पेड़ पर बिलकुल भी पत्ते नहीं थे लेकिन फिर भी वो पेड़ खूबसूरत लग रहा था मेरा मन कर रहा था कि उसे देखता ही रहूँ जब तक हमारा बेटा इस दुनिया में नहीं आता मैं सोचता रहता था कि यहां किस तरह के फूल आएंगे मैं उस पेड़ को बस निहारता रहता था और इसलिए आपने मुझे इस हास्पितल में लाने का फैसला किया हाँ मैं चाहता था कि हमारा बच्चा बड़ा होकर स्वस्त बने अच्छा बच्चा बने खूब पढ़े खूब खेले और उस पेड़ की तरह वो हमेशा फलता फूलता रहे मैंने इस बच्चे का नाम यही सब सोच कर रखा है अब समझी तुम बहुत ही अच्छा नाम है मैं चाहती हूँ कि बड़ा होकर यह बहुत ही अच्छा दयालू और महनुती लड़का बने हाँ हाँ जरूर वो बिल्कुल ऐसा ही होगा और अगर वो तुम्हारे जैसा होगा तो वो स्कूल में जरूर फस्त आया करेगा अगर वो आपकी तरह होगा तो वो खेल कूद में भी फस्त आया करेगा है ना और शायद वो बहुत अच्छी ड्रॉइंग बनाएगा और एक दिन बड़ा होकर एक महान आटिस्ट बन जाएगा देखा तुमने माम और डैक तुमसे कितना प्यार करते हैं नोगिता क्या स्कॉलर बनेगा या फिर कुई बड़ा खिलारी चाहे वो बड़ा होकर कुछ भी बने बस उस एक अच्छा और नेक इंसान बनना चाहे और दूसरों की मदद करनी चाहे वो बहातुल हो खुश हो स् सबसे जरूरी वो हो एक नरम दिर इंसान बस कीजिए तुम आपको इतनी सारी उमीदें नहीं लगानी चाहिए क्या कहा तुमने यह बच्चा इतना भी खास नहीं नॉर्मल बच्चा है क्या तुम्हें हमारे बच्चे से कोई प्राब्लम है बोलो निकल जाओ यहां सारी सा अब मैं इसकी बहुत सारी फोटो खीचूंगा जब तुम बड़े हो जाओगे तो मैं तुम्हें तुम्हारे बच्च्पन की बाते बताया करूँगा हाँ यह कितना खुश होगा न और जब यह बड़ा होगा तो मुझे डैड डैड कहकर बुलाया करेगा अरे हाँ याद आया चलो उस पेड़ की भी एक फोटो ले लेते हैं अच्छा लग रहा है नोबिता को जरूर पसंद आएगा अच्छा तो ठीक है अरे वो कहां गया कहां गया वो अरे वो तो यही था अरे वो तो पाल अरे वो तो फाल याद रहा है वो तो जो बुझा आट को मुझा आट नोबिता मैंने तीन साल तक इस कैमरे के लिए पैसे बचाए थे ये तो पूरा तूड़ गया कितने अफसोस की बात है नुबिता के पैदा होने की फोटो सारी इसी में थी अब क्या करूँ क्या अब हम घर चले नुबिता अब तो तुम्हें पता चल गया ना कि मॉम डाट के पास तुम्हारे पैदा होने की फोटोस क्यू नहीं है सच तो यह है कि वो तुमसे बहुत प्यार करते हैं नुबिता वो देखो ये तो वही पेड है ना चले उसके पास चले अरे वा ये कितना बड़ा और खुबसूरत पेड है होना भी चाहिए इसकी वज़े से ही तो तुम्हें तुम्हारा नाम मिला है नुबिता अरे नुबिता अरे नुबिता तैड मॉम मैं शर्मिंदा हूँ नुबिता मुझे माफ कर दिना नुबिता मैं तुम्हें एक सचाई बताता हूँ जिस दिन तुम पैदा हुए थे मैं बहुत खुश हुआ था उस खुशी में मेरा कैमरा तूट गया था जिसके लिए मैंने बहुत पैसे जमा किये थे पर हुआ ये कि वो कैमरा मेरे हाथ से छूट कर पाने में जा गिरा मेरी बहुत इच्छा थी कि मैं तुम्हें तुम्हारी बच्पन के फोटो दिखाऊ लेकिन मैं ऐसा कर नहीं सका बेटा तुम्हें एक बात बता देता हूं तुम्हारी मॉम और मैं तुमसे बहुत प्यार करते हैं तुम्हारे पैदा होने से पहले हमें पता नहीं था कि हमारे घर में इतना प्यारा बेटा आने वाला है मैं ये सब बाते तुम्हें वो फोटोस दिखाते वे बताना चाहता था लेकिन एक बात है वो दिन हम कभी नहीं भूल सकते अच्छा आप जड़ा ये देखो नोबिता ये क्या है इसमें तुम्हारे कुछ स्केच हैं मेरा स्केच जिस दिन तुम पैदा हुए थे उस दिन पूरी रात बैठ कर तुम्हारी डाड ने ने बनाया था मैंने पूरी कोशिश की कि मैं याद कर सकूँ जब तुम पैदा हुए थे तो कैसे लगते थे पर मेरी ड्रॉइंग अच्छी नहीं है पर तुम बहुत प्यारे थे पढ़ाई या खेल हो या दोस्ति के हो जो बारी जैसे सुखा कोई पेड़ हो जो हरा हुआ नहीं कोशिशे कितनी करके देखी मैं गंजोर भी और असफल भी हूँ दरना आता है सभी को डरता तो हर कोई है कभी हर किसी में है नूबता वो कही किसी कोने में है च्छपा रो रहा है क्या वो डाइड यह मेरे लिप अखीती है तुमारा बहुत शुक्रिया बिटा मैं बढ़ाई में अच्छा नहीं हूँ, स्पूर्स में अच्छा नहीं हूँ, समझदार भी नहीं हूँ, लेकिन आपसे बहुत प्यार करता हूँ डाड ऐसा मत बोलो बेटा, तुम चाहो तो तुम भी मेनत करके ऐसा बन सकते हो तुम्हारे डाड बिल्कुल सही कह रहे हैं बेटा, तुम मेहनत करूगे तो तुम भी अच्छे बच्चे बन जाओगे और तुम हमारे बहुत ही प्यारे बेटे हो ला जवाब कितना अच्छा है ना? हाँ सच कुछ सच कुछ ये प्यारे दस तालों में कितना बड़ा हो गया है मिल्कुल हमारी नोबिता की तरह एक बात पीछू, मैं आप सब की यहाँ पर एक फोटो खीच सकता हूँ? जरूर, कैमरा कहा है लेकिन? टन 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 तो फिर सब लोग तयार हो जाओ और जर्डी से बोलो चीज चीज पालों में टन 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 टनोझे लोग पर जाओ रहाम चीज जर वालों में दो जर्डी से खाया है भूब यहाँ पालों से लिफ़ाँ झाल झाल झाल